हेलो दोस्तों, welcome to gk Guru YouTube channel है। और दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे हरियाणा में जो भी नया मंत्रिमंडल बनाया गया उसके बारे में पढ़ेंगे, क्योंकि इस टॉपिक से भी हर एग्जाम में क्वेश्चन बनता है विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ दोस्तों इस टॉपिक को करेंगे। अगर दोस्तों आपको जनवरी 2021 से लेकर अब तक यानी कि 22 तक या इस महीने तक या फिर जनवरी 2022 से लेकर अब तक की हरियाणा करेंट अफेयर की पीडीएफ फाइल चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। और इसकी पीडीएफ फाइल भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस सेशन को शुरू करते हैं। दोस्तों हम करेंगे हरियाणा मंत्रिमंडल 2022 और हरियाणा विधानसभा से संबंधित सभी महत्वपूर्ण प्रश्न पढ़ेंगे जो भी हर एग्जाम में दोस्तों बार बार पूछे जाते हैं। और लास्ट में इन सबका दोस्तों आपके लिए टेस्ट भी रखा, आप उसे भी देखकर जरूर देखना। तो दोस्तों सेशन को शुरू करते हैं। सबसे पहले हरियाणा विधानसभा का कुछ इतिहास जान लेते हैं, जहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन बनते हैं। हरियाणा विधानसभा का मुख्यालय चंडीगढ़ में है। इसका डिजाइनर का नाम है ले कार्बोजियर। और हरियाणा विधानसभा का गठन हुआ था 1 नवंबर उन्नीस सौ छियासठ को। और हरियाणा विधानसभा की पहली बैठक हुई थी 6 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ को। और उन्नीस सौ छियासठ में हरियाणा विधानसभा में चौवन सीटें थी। इन चौवन सीटों में से तब 10 सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित थी। और पहली विधानसभा चुनाव हुए थे उन्नीस सौ सड़सठ में। मार्च उन्नीस सौ सड़सठ में सीटों को चौवन से बढ़ाकर इक्यासी कर दिया और फिर उन्नीस सौ सतहत्तर में इन्हें इक्यासी से बढ़ाकर नब्बे कर दिया। और वर्तमान में भी दोस्तों नब्बे सीटें हैं और इन नब्बे सीटों में से सत्रह सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है वर्तमान में भी। और हरियाणा विधानसभा की पहली विधानसभा अध्यक्ष कौन बने थे? तो सन्नो देवी बनी थी दोस्तों। और जबकि प्रथम डिप्टी स्पीकर महिला कौन बनी थी? तो लेखवती जैन थी अंबाला से। और पहला पुरुष विधानसभा अध्यक्ष कौन बने थे? तो राव वीरेंद्र सिंह बने थे। आपको ये भी नोट कर लेना है। जब ये पूछा जाए कि हरियाणा विधानसभा के पहले अध्यक्ष कौन है तो सन्नो देवी आएगी। जबकि ये पूछा जाए कि पहला पुरुष विधानसभा अध्यक्ष कौन है तो राव वीरेंद्र सिंह आएगा। और पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो पंडित भगवती दयाल शर्मा थे। ये मनोनीत सीएम थे। इनकी ये जनता के द्वारा चुने हुए नहीं थे बल्कि अपने आप बनाए गए थे सीधे। दोस्तों अगर आपको जनवरी 2021 से लेकर अब तक या फिर जनवरी 2022 से लेकर अब तक या फिर आपको जिले वार district wise haryana current affair की पीडीएफ फाइल चाहिए दो हज़ार इक्कीस बाईस की, तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में दोस्तों एक व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर मैसेज करके भी आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी विद इंपॉर्टेंट और एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ में। और बात करें राज्यपाल की, तो हरियाणा का पहला राज्यपाल कौन बना था? तो धर्मवीर सिंह बने थे। और वर्तमान में हरियाणा का नया और अठारहवां राज्यपाल कौन है? तो श्री बंडारू दत्तात्रेय है।
श्री बंडारू दत्तात्रेय का जन्म हुआ था 12 जून उन्नीस सौ सैंतालीस को हैदराबाद तेलंगाना में। इनके पिता का नाम है श्री बालक सुरेश और इनकी माता का नाम है श्रीमती मुतमा देवी और इनकी पत्नी का नाम है श्रीमती वसंता। और इन्होंने दोस्तों बीएससी कर रखी है उस्मानिया विश्वविद्यालय हैदराबाद से। अब चौदहवीं विधानसभा के बारे में पढ़ लेते हैं। चौदहवीं विधानसभा के चुनाव हुए थे 2019 में और इसका अध्यक्ष बनाया गया है ज्ञानचंद गुप्ता को, पंचकुला से विधायक है और वर्तमान में इसके उपाध्यक्ष है रणवीर सिंह गंगवा, हिसार के नलवा सीट से विधायक है। और आप पॉइंट नोट कर सकते हैं, राज्य का सर्वाधिक ऊंचा मतदान केंद्र कौन सा है? तो दामन गांव पड़ता दोस्तों ये कालका पंचकुला में। और वर्तमान में चौदहवीं विधानसभा में कुल चौदह विधायक मंत्री पद पर है, जिनमें से आठ कैबिनेट मंत्री और चार राज्य मंत्री है, जबकि दो अलग से मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री है। और वर्तमान में हरियाणा सरकार में अधिकतम चौदह मंत्री या चौदह विधायक ही मंत्री बन सकते हैं, क्योंकि हरियाणा विधानसभा के नब्बे सदस्यों का केवल पंद्रह प्रतिशत विधायकों को ही मंत्री बनाया जा सकता है। उसके हिसाब से चौदह विधायक ही मंत्री बन सकते हैं। अब दोस्तों बात कर लेते हैं मुख्यमंत्री की। अब विधायकों के बारे में पढ़ लेते हैं जो मंत्री बन चुके हैं। तो हरियाणा के मुख्यमंत्री है मनोहर लाल। जन्म हुआ था पांच मई उन्नीस सौ चौवन को निदाना गांव महम रोहतक में। पहली बार हरियाणा के मुख्यमंत्री की शपथ ली थी छब्बीस अक्टूबर 2014 को। और चौदहवीं विधानसभा तक राज्य में लगातार कुल बने मुख्यमंत्रियों के हिसाब से इक्कीसवें है और व्यक्तिगत रूप से दसवें मुख्यमंत्री बने हरियाणा के। चुनाव क्षेत्र करनाल से है। दूसरी बार शपथ ली थी सत्ताईस अक्टूबर 2019 को और वर्तमान में सत्ताईस अक्टूबर 2022 को मनोहर लाल को आठ साल हो चुके हैं दोस्तों लगातार मुख्य बने मुख्यमंत्री बने हुए। और मनोहर लाल ने विधायक के रूप में कैथल के कयोट गांव को गोद लिया था। और इनके पास विभाग कौन से हैं? तो वित्त मंत्री है और हरियाणा के ऐसे पहले मुख्यमंत्री भी बने जिनके पास वित्त मंत्री भी और साथ ही साथ मुख्यमंत्री भी है। नगर व ग्राम आयोजन व शहरी संपदा विभाग भी इन्हीं के पास है। जन स्वास्थ्य एवं यांत्रिक विभाग, सिंचाई व जल संसाधन विभाग इंपॉर्टेंट है। सूचना प्रौद्योगिकी विभाग, इलेक्ट्रॉनिक तथा संचार विभाग, सूचना लोक संपर्क एवं भाषा विभाग, योजना विभाग, न्याय प्रशासन, पर्यावरण तथा जलवायु परिवर्तन विभाग भी मुख्यमंत्री के पास है, ये भी इंपॉर्टेंट है। वास्तुकला, न्याय प्रशासन, गुप्तचर या फिर सीआईडी विभाग भी मुख्यमंत्री के पास है। कार्मिक और प्रशिक्षण विभाग भी और राजभवन मामले तथा अन्य विभाग जो किसी अन्य मंत्री के पास नहीं है वे भी मुख्यमंत्री के पास है।
और अब बात करें उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला की, तो इनका जन्म हुआ था 3 अप्रैल 1988 को हिसार हरियाणा में और इन्होंने जननायक जनता पार्टी की स्थापना की थी दिसंबर 2018 में जींद जिले से। और दुष्यंत चौटाला हरियाणा के छठे उप मुख्यमंत्री बने हैं। इनसे पहले हरियाणा में 5 उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं, उनके बारे में जान लेते हैं। पहले बने थे चांदराम मुख्यमंत्री राव वीरेंद्र सिंह के टाइम में, दूसरे बने थे मंगल सिंह देवीलाल के टाइम में, तीसरे बने थे बनारसी दास गुप्ता देवीलाल के टाइम में, चौथे बने थे हुकम सिंह ओम प्रकाश चौटाला के टाइम में, पांचवें बने थे चंद्रमोहन सिंह मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा के टाइम में और छठे बने हैं दुष्यंत चौटाला मनोहर लाल के टाइम में। दुष्यंत चौटाला का चुनाव क्षेत्र उचाना जींद से है। इनके पास विभाग कौन से है? तो राजस्व और आपदा प्रबंधन, आबकारी एवं कराधान विभाग है, उद्योग एवं वाणिज्य विभाग है, लोक निर्माण विभाग है, खाद्य नागरिक आपूर्ति तथा उपभोक्ता मामले विभाग भी इन्हीं के पास है, सिविल विमानन पुनर्वास व चकबंदी विभाग भी इन्हीं के पास है। अब दोस्तों कैबिनेट मंत्री के बारे में पढ़ लेते हैं। हरियाणा में वर्तमान में 8 कैबिनेट मंत्री है, प्लस में 4 राज्य मंत्री है, 12 हो गए और 2 मंत्री है दोस्तों मुख्यमंत्री और दुष्यंत चौटाला यानी कि उप मुख्यमंत्री, 14 विधायक मंत्री है। बात करते अनिल विज की, चुनाव क्षेत्र अंबाला कैंट से है, लगातार दूसरी बार कैबिनेट मंत्री बने हैं। अंबाला कैंट से 6 बार विधायक का चुनाव जीत चुके हैं ये। इनके पास विभाग कौन से है? तो गृह विभाग इनकी गृह मंत्री है, स्वास्थ्य मंत्री है, चिकित्सा शिक्षा एवं अनुसंधान मंत्री भी है, आयुष तथा तकनीकी शिक्षा विभाग भी इन्हीं के पास है, विज्ञान प्रौद्योगिकी मंत्री भी यही है। नेक्स्ट है कंवरपाल गुर्जर, चुनाव क्षेत्र जगाधरी यमुनानगर है। पिछली विधानसभा में ये विधानसभा अध्यक्ष भी रह चुके हैं। विभाग कौन से इनके पास है? शिक्षा, वन, पर्यटन, संसदीय मामले मंत्री है, सत्कार, आतिथ्य, कला और सांस्कृतिक मामले मंत्री है। दोस्तों ये मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको रट लेने 4 विभाग तो इनकी शिक्षा, वन, पर्यटन और संसदीय मामले। नेक्स्ट है मूलचंद शर्मा, चुनाव क्षेत्र बल्लभगढ़ फरीदाबाद है। विभाग कौन से? तो परिवहन मंत्री है, खान व भूविज्ञान मंत्री भी है, कौशल विकास और औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग भी इन्हीं के पास है और निर्वाचन मंत्री भी है। ये भी आपको नोट कर लेना है क्योंकि वर्तमान में चुनाव का माहौल है तो निर्वाचन मंत्री यही है। नेक्स्ट है रणजीत सिंह, चुनाव क्षेत्र रानिया सिरसा से है। विभाग कौन से? तो बिजली मंत्री, कारागार या जेल मंत्री है। नवीन और नवीनकरणीय ऊर्जा विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है जयप्रकाश दलाल, चुनाव क्षेत्र लोहारू भिवानी से है। विभाग कौन से है? तो कृषि और किसान कल्याण मंत्री है, पशुपालन और डेयरी मंत्री है, मत्स्य मंत्री है, कानून और विधायकी मंत्री भी यही, आपको ये भी नोट कर लेना है।
नेक्स्ट है डॉक्टर बनवारी लाल, चुनाव क्षेत्र बावल रेवाड़ी से है। बनवारी लाल दो बार बावल से विधायक बन चुके हैं और पिछली बार यह राज्य मंत्री थे, अब की बार कैबिनेट मंत्री है। विभाग कौन से? तो सहकारिता मंत्री है, अनुसूचित जाति और पिछड़ा वर्ग कल्याण के मंत्री भी है। नेक्स्ट है कमल गुप्ता। कमल गुप्ता का दोस्तों हाल ही में एक महीने पहले हरियाणा में नया मंत्री बनाया गया है। इनका चुनाव क्षेत्र हिसार से है और इन्हें शहरी स्थानीय निकाय विभाग दिया गया है। ये विभाग पहले अनिल विज के पास था, अब इन्हें ये विभाग दिया गया है और एक विभाग मिला हाउसिंग फॉर ऑल विभाग। नेक्स्ट है देवेंद्र सिंह बबली। कमल गुप्ता के साथ दोस्तों इन्हें भी हरियाणा में नया मंत्री बनाया गया था। हरियाणा में दो नए मंत्री बनाए गए थे, कमल गुप्ता और देवेंद्र सिंह बबली। देवेंद्र सिंह बबली का चुनाव क्षेत्र टोहाना से है। विभाग कौन से इनके पास? विकास और पंचायत विभाग है। ये विभाग पहले दुष्यंत चौटाला के पास होता था। पुरातत्व और संग्रहालय विभाग भी इन्हीं के पास है। अब दोस्तों राज्य मंत्रियों के बारे में पढ़ लेते हैं। हरियाणा में चार राज्य मंत्री बनाए गए हैं। श्रीमती कमलेश ढांडा चुनाव क्षेत्र कलायत कैथल से है, एकमात्र महिला मंत्री है मुख्यमंत्री के मंत्रिमंडल में। विभाग कौन से हैं? तो महिला व बाल विकास मंत्री है। अभिलेखागार विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है संदीप सिंह, चुनाव क्षेत्र पेहवा कुरुक्षेत्र से है। इन्होंने पंजाबी भाषा में शपथ ली थी, हॉकी के खिलाड़ी रह चुके हैं। इनके पास खेल व युवा मामले मंत्री है। मुद्रण तथा लेखन सामग्री विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है ओम प्रकाश यादव, चुनाव क्षेत्र नाल से नारनौल से है। विभाग कौन से है? तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्री है। सैनिक तथा अर्धसैनिक कल्याण विभाग भी इन्हीं के पास है। नेक्स्ट है अनूप धानक, चुनाव क्षेत्र उकलाना हिसार से है। विभाग कौन से है? तो राजस्व आपदा प्रबंधन विभाग है, लेकिन उप मुख्यमंत्री के साथ जुड़े हुए हैं। श्रम और रोजगार विभाग है, ये स्वतंत्र विभाग इनके पास। उद्योग और वाणिज्य, खाद्य नागरिक आपूर्ति और उपभोक्ता मामले विभाग, ये भी उप मुख्यमंत्री के साथ जुड़े हुए हैं। दोस्तों ऐसे कह सकते कि नाम नाम के मंत्री बनाए हुए हैं। इन विभागों में इन्हें दुष्यंत चौटाला से सलाह लेनी होगी, तभी ये कोई फैसला ले सकते हैं। अब दोस्तों विधायक तो खत्म हो चुके, अब हरियाणा लोकसभा के बारे में भी पढ़ लेते हैं। वर्तमान में हरियाणा में कुल लोकसभा की सीटों की संख्या दस है और हरियाणा लोकसभा में आरक्षित सीटों की संख्या वर्तमान में दोस्तों दस में से दो है। कौन कौन सी है? अंबाला और सिरसा। हरियाणा में उन्नीस सौ छियासठ में लोकसभा की सीटें सात थी, फिर उन्नीस सौ सड़सठ में सात से बढ़कर नौ हो गई और फिर उन्नीस सौ सत्तर में ये दोस्तों नौ से बढ़कर दस हो गई। हरियाणा लोकसभा की प्रथम महिला सांसद कौन बनी थी? तो श्रीमती चंद्रावती बनी थी।
हरियाणा के गठन के बाद अब तक कुल कितनी महिलाएं सांसद बन चुकी है? तो छह महिलाएं दोस्तों। कौन सी है वे हरियाणा से? श्रीमती चंद्रावती पहली बनी थी, कुमारी शैलजा, कलासा सैनी, श्रुति चौधरी, सुधा यादव और सुनीता दुग्गल सिरसा से वर्तमान में सांसद है। अब सत्रहवीं लोकसभा के बारे में पढ़ लेते हैं। हरियाणा में चुनाव हुए थे 12 मई 2019 को छठे चरण में। गुरुग्राम से सांसद है राव इंद्रजीत, फरीदाबाद से है कृष्ण पाल गुज्जर, अंबाला से रतनलाल कटारिया, कुरुक्षेत्र से नवाब सैनी, सिरसा से सुनीता दुग्गल, हिसार से ब्रज सिंह है, करनाल से संजय भाटिया, सोनीपत से कम रमेश कौशिक, रोहतक से अरविंद शर्मा, भिवानी से धर्मवीर सिंह। अब दोस्तों हमने जितना भी पढ़ा अब उसका टेस्ट देकर देखते हैं हमारी तैयारी कितनी हुई है। तो क्वेश्चन नंबर वन है, हरियाणा के मुख्यमंत्री का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो उनका चुनाव क्षेत्र वर्तमान में करनाल से है। नेक्स्ट है, हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो उचाना जींद से है। नेक्स्ट है, हरियाणा के गृह मंत्री कौन है? तो हरियाणा के गृह मंत्री दोस्तों ऑप्शन सी अनिल विज हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा के शिक्षा मंत्री कौन है? तो वर्तमान में हरियाणा के शिक्षा मंत्री है ऑप्शन बी श्री कंवरपाल गुर्जर है। नेक्स्ट है, हरियाणा के पर्यटन मंत्री कौन है? तो हरियाणा के पर्यटन मंत्री भी दोस्तों ऑप्शन बी कंवरपाल गुर्जर है, शिक्षा मंत्री भी है ये, वन मंत्री भी है। नेक्स्ट है, हरियाणा के परिवहन मंत्री कौन है वर्तमान में? तो हरियाणा के परिवहन मंत्री है option D Shri Moolchand Sharma. Next है, हरियाणा के बिजली मंत्री कौन है वर्तमान में? तो वर्तमान में हरियाणा के बिजली मंत्री है option B Ranjit Singh Chautala. Next है, हरियाणा के कृषि मंत्री कौन है? तो कृषि मंत्री है ऑप्शन ए श्री जयप्रकाश दलाल, इनकी जेपी दलाल है। नेक्स्ट है, हरियाणा का महिला व बाल विकास विभाग किसके पास है? तो महिला व बाल विकास मंत्री कौन है? तो ऑप्शन सी श्रीमती कमलेश ढांडा है। नेक्स्ट है, हरियाणा के खेल मंत्री कौन है? तो वर्तमान में हरियाणा के खेल मंत्री है ऑप्शन डी संदीप सिंह है। नेक्स्ट है, हरियाणा के श्रम व रोजगार मंत्री कौन है? तो ये विभाग दोस्तों किसके पास है? तो ये विभाग है ऑप्शन ए अनूप धानक के पास है। नेक्स्ट है, हरियाणा के सैनिक तथा अर्धसैनिक कल्याण विभाग के मंत्री कौन है? तो ये विभाग दोस्तों ऑप्शन सी श्री ओम प्रकाश यादव के पास है और हरियाणा के राज्य मंत्री है। नेक्स्ट है, हरियाणा के शहरी स्थानीय निकाय मंत्री कौन है? तो ये निकाय मंत्री है दोस्तों option B doctor Kamal Gupta. हाल ही में हरियाणा में नए मंत्री बनाए गए हैं, चुनाव क्षेत्र हिसार से है। नेक्स्ट है, हरियाणा के अनुसूचित जातियों व पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के मंत्री कौन है? तो इस विभाग के मंत्री है option D doctor Banwari Lal है। नेक्स्ट है, हरियाणा के खाद्य नागरिक आपूर्ति तथा उपभोक्ता मामले के मंत्री कौन है? तो ये विभाग है दोस्तों ऑप्शन ए श्री दुष्यंत चौटाला के पास, उप मुख्यमंत्री है, उचाना से इनका चुनाव क्षेत्र है। नेक्स्ट है, हरियाणा के गृह मंत्री अनिल विज का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो अंबाला कैंट से विधायक है। नेक्स्ट है, हरियाणा के शिक्षा मंत्री श्री कंवरपाल गुर्जर का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो इनका चुनाव क्षेत्र दोस्तों ऑप्शन ए जगाधरी यमुनानगर से है। नेक्स्ट है, हरियाणा के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो इनका चुनाव क्षेत्र है ऑप्शन डी बल्लभगढ़ फरीदाबाद है। नेक्स्ट है, हरियाणा के बिजली मंत्री रणजीत सिंह का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो इनका चुनाव क्षेत्र है ऑप्शन सी रानिया सिरसा से। नेक्स्ट है, हरियाणा के कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो लोहरू भिवानी ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, हरियाणा के विकास और पंचायत मंत्री देवेंद्र सिंह बबली का चुनाव क्षेत्र कौन सा है? तो इनका चुनाव क्षेत्र है ऑप्शन बी टोहाना से और हरियाणा में हाल ही में नए मंत्री बनाए गए हैं। नेक्स्ट है, हरियाणा का सूचना प्रौद्योगिकी, इलेक्ट्रॉनिक तथा संचार विभाग किस मंत्री के पास है? तो ये विभाग दोस्तों ऑप्शन बी मुख्यमंत्री मनोहर लाल के पास है। और दोस्तों मैंने एक छोटा सा मेरा ब्लॉग चैनल बना रखा है संदीप फैमिली ब्लॉग के नाम से, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा दोस्तों, उसे जाकर प्लीज़ सपोर्ट और सब्सक्राइब जरूर कर देना। और अगर आपको वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। और वीडियो देखने के लिए thank you so much.